नमस्कार भाई, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। करते रहो भाई, एक ना एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। और अब तो आपको आपकी सफलता मिल ही गई होगी। अगर आपने delhi police कांस्टेबल की PHYSICAL के लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपकी मेहनत की फल आपको मिला होगा। और अब बारी आती है PHYSICAL की। तो PHYSICAL तो जैसा हो रहा है हमारा, नहीं भी हो रहा, हमारी टाइमिंग आ रही है नहीं आ रही, ये सब एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू है। पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको PHYSICAL के लिए डॉक्यूमेंट कौन-कौन से चाहिए, कौन सा डॉक्यूमेंट आप लेके जाएंगे तब आपका PHYSICAL होगा या नहीं होगा। चाहे आपका PHYSICAL कितना भी अच्छा आ रहा हो, अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो भी आप PHYSICAL डिसक्वालीफाई ही माने जाओगे। तो भाई शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करे, क्योंकि टाइम दोनों ही के पास कम है, दोनों को ही कोई PHYSICAL की प्रिपरेशन करनी है बढ़िया से। तो सबसे पहले जो सबसे मेन चीज़ है वो है भाई आपका ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस ही नहीं होगा तो आप सीधा डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। बाकी सारी चीज़ का अगर हम एक बार को साइड भी रख दें तो सबसे द मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका ड्राइविंग लाइसेंस। ड्राइविंग लाइसेंस ऐसा होना चाहिए आपका, ये आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, इसी PHYSICAL स्टेट में होना चाहिए। ये एल एम वी और एम सी डब्ल्यू जी आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना, होना चाहिए। अब भाई यही चीज़ वैलिड होती है जो वहाँ पे मानी जाएगी। अगर आपके पास लर्निंग है वो भी नहीं माना जाएगा, अगर आपके पास आप इसे डिजी लॉकर में दिखाते हैं तो भी नहीं माना जाएगा, आप फोटोकॉपी दिखाएंगे तो भी नहीं माना जाएगा। आपके पास PHYSICAL ये उस टाइम पे मौजूद होना चाहिए, इस स्टेट में आपके पास ये मौजूद होना चाहिए उस टाइम, तब आप लोग तब मानेंगे कि हाँ आपके पास लाइसेंस है, तब आपका लाइसेंस अप्रूव होगा। ना फोटोकॉपी चलेगी, ना डिजी लॉकर में चलेगा, ना आपका लर्निंग लाइसेंस चलेगा। चाहे आपका ये एक दिन पहले का ही बनाओ, आपका 16 जनवरी से जैसे PHYSICAL है, चाहे आपके पास 15 जनवरी को ही आया हो तो भी वैलिड होगा, बट उस टाइम आपके पास ये होना चाहिए बस, और कोई दिक्कत नहीं है ओबीसी इसमें ड्राइविंग लाइसेंस में। अब भाई कोई ये मत पूछना कमेंट में कि भैया डिजी लॉकर में चल जाएगा क्या, लर्निंग लाइसेंस चल जाएगा, फोटोकॉपी चल जाएगी, तो भाई ये सारी चीज़ नहीं चलेंगी। आपके पास PHYSICAL स्टेट में इस फॉर्म में लाइसेंस होना चाहिए जब ही चलेगा। अब आते हैं दूसरी चीज़ पे जो है ओबीसी सर्टिफिकेट। ओबीसी आपके पास होना चाहिए भाई सेंटर का बना हुआ, पिछले 3 साल तक का भी चलेगा, पर आपके पास सेंटर का होना चाहिए। अब सेंटर की क्या पहचान होती है, उसमें क्या लिखा होता है, उसमें लिखा होता है भाई ये to appointment for the post under the government of India. ये आप नीचे देख रहे होंगे, ये लिखा है OBC certificate under the government of India की पोस्ट के लिए। ये पहचान होती है कि भाई आपका जो ओबीसी सर्टिफिकेट है ये सेंट्रल का है, जो स्टेट का ओबीसी होता है उसमें ये चीज़ नहीं लिखी होती।
तो आप भी इस बात को ध्यान रखना कि अगर आप सेंट्रल का ओबीसी आपके पास है तो ये लिखा हो या इससे मिलती जुलती कोई भी चीज़ लिखी हो जिससे पता चल जाता है कि हाँ भाई ये सेंट्रल के द्वारा अप्रूव है। अब आती है भाई तीसरी चीज़ जो कि है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, वो भी आपका सेंटर का बना होना चाहिए, स्टेट का मान्य नहीं है। उस पर भी यही चीज़ कुछ सिमिलर सी लिखी होगी, क्योंकि वो मेरे पास नहीं है तो मुझे नहीं पता उसमें क्या लिखा होता है। मेरे पे ओबीसी था, मैंने आपको ओबीसी दिखा दिया। ये लाइसेंस और ओबीसी के बाद आपकी, अगर आपके पास ये दो चीज़ हैं मतलब समझ लो आपका डॉक्यूमेंटेशन पूरी है, क्योंकि टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट सबके पास होता है, आधार कार्ड सबके पास होता है, ये सारी चीज़ सबके पास होती हैं। बस यही दो वो मेन चीज़ हैं, लाइसेंस और ओबीसी सेंटर का, जो कि अधिकतर बच्चों के पास नहीं होता। तो भाई ये चीज़ मैंने आपको बता दिया आपको क्या क्या लेके जाना है अपने PHYSICAL के लिए। और अगर इनमें से आपके पास कोई भी चीज़ नहीं होगी, मेरे को नहीं पता वो आपको दोबारा टाइम देंगे नहीं देंगे, किसी किसी सेंटर पे दे भी देते हैं, किसी सेंटर पे वहीं REJECT भी कर देते हैं। तो भाई मैं तो एक ही बात कहूँगा कि अपने सारे डॉक्यूमेंट पूरे करके ही जाना। आप ये सोच के चलें कि मैं चला जाऊँ, जाकर टाइम मांग लूँगा कि भैया मेरा नहीं आया, अभी कहीं अटका हुआ है, तो वो बिल्कुल उस सेंटर पे डिपेंड है, वो लोग बात इस बात को मानते हैं, समझते हैं या नहीं समझते। और वो अगर समझने वाले होंगे तो बोल देंगे कि हाँ भाई दो चार दिन बाद दिखा देना। अगर उन्हें नहीं समझना होगा तो वो साफ बोल देंगे कि भैया REJECT है, उसमें साफ साफ लिखा है कि आपको लेके आना था, आप ये डॉक्यूमेंट नहीं प्रोड्यूस कर पाए हैं, तो इस वजह से आपका PHYSICAL डिस्क्वालीफाई किया जाता है। ये साफ बोल देंगे भाई वो लोग, अगर उनको कोऑपरेट ही नहीं करना होगा तो। और जितनी जल्दी में delhi police है, मुझे नहीं लगता कि वो कोऑपरेट करने के लिए आपको दो दो चार दिन और देंगे, क्योंकि उनके पास दिन वैसे ही नहीं है। वो सोच रहे हैं सोलह के बजाय हम दस जनवरी से PHYSICAL करा लें, बट वो तो शुक्र है कि सोलह से हो रहे हैं। सत्ताईस जनवरी से भी वो इसलिए वेट में थे क्योंकि उनको लगा था कि एसएससी दस तारीख तक रिजल्ट देगी, पर एसएससी ने दस दिन पहले रिजल्ट दे दिया, तो उन्होंने भी अपना PHYSICAL दस दिन पहले कर दिया। अगर एसएससी और दस दिन पहले रिजल्ट दे देती तो ये दो तीन जनवरी से ही PHYSICAL करा देते भाई, अभी PHYSICAL चल रहे होते अगर एसएससी और पहले रिजल्ट दे देती तो। ये इतने तेज़ में है आजकल delhi police. तो भाई ये मैंने आपको डॉक्यूमेंट बता दिए हैं, यही अपने डॉक्यूमेंट पूरे करके लेके जाना PHYSICAL में। बाकी तो आपका PHYSICAL जैसा भी है उसको और अच्छी करने की कोशिश करो। और अगर आपके PHYSICAL में कोई दिक्कत है तो मैं इसके बाद एक वीडियो अपलोड करने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा आप अपने दर्द से कैसे छुटकारा पा सकते हैं, जो भी PHYSICAL के टाइम हमारे हाथ पैरों में दर्द होता है। तो भाई ये था इस वीडियो में। अगर वीडियो को पसंद लगी हो, आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई। जय हिंद।